हेलो बच्चूं कैसे हैं आप सभी उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे हैर पढ़ाई को अच्छे से कंटिन्यू कर रहे होंगे मैं हूँ प्रशांत महेश्वरी और फन्वेथ हिजिक सुट पिचल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो क्लास में हम चेप्टर नंबर 13 नूकलियस नाभिक को डिसकस करने वाले हैं और ये देखेंगे कि रास्तान बोर्ट 2021 के अंदर कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं इससे पहले हम ये देखते हैं कि लास्त येर मतलब 2023 के अंदर कौन से क्वेश्चन आए थे तो अगर मैं पेपर को देखता हूँ तो यहाँ पर डेड डेड नंबर के मतलब वन औन हाफ और वन औन हाफ मार्किंग के दो क्वेश्चन थे जिनमें से एक था रेडियो एक्टिव डिकेलो रेडियो अक्टिव डिकेलो था जो पहले सिलिवस के अंदर था वो और उससे रिलेटेड एक नियुमेरिकल आया था ठीके तो लौ पूछा था मतलब रेडियो अक्टिव शैता का नियम पूछा था और एक नियुमेरिकल प खंडन और एक है दरव्मान शती मतला निउडियर फ्यूजन पूछा निउडियर फिजन पूछा और मास डिफेक्टनों ने पूछ लिया था तो यह वाला पार्ट था जो लास्ट यर पूचा गया है ठीक है अब इन वाले पार्ट को वैसे तो यह तो सिलेबर से हटी गया है और इस वाले को मैं हटा दे रहा हूँ क्योंकि अब इसका कोई मतलब नहीं क्योंकि नहीं आएगा चलिए अब देखते हैं कि यहाँ पर blueprint में कैसी marking दी गई है यह तीन नमबर का ही chapter है बच्चो ज्यादा बड़ा chapter नहीं है तीन नमबर का chapter है जिसमें से एक mcq आएगा जो बहुत सिंपल आने वाला है इस चप्टर से कोई typical mcq नहीं आने वाला है तो theoretical portion को थोड़ा सा अच्छे से बढ़िएगा फिर एक नमबर का very short answer type question आएगा मतलब single line में आपको answer देना पड़ेगा definition आ सकती है इसके अंदर फिर एक short answer type आएगा लगुत्रतिय सवाल जिसमें dead number का theoretical portion आने के chances maximum है ठीक है चलो तो total मिला करके 3 number का mark बन रहा है सबसे पहले देखते हैं कि very short answer type question कौन सा आ सकता है अती लगुत्रातमक सवाल कौन सा आ सकता है इसके लिए मैंने 3 question को select किया था जिसमें से सबसे पहला है amu क्या होता है पूछता है बच्चो what is amu ठीक है और amu से related उर्जा कितनी होती आप सभी को पता है 931 mega electron volt होती कुछ किताबों में mega electron volt कुछ ऐसा भी लिखावा है अब 931 mega electron volt भी लिख करके आ जाओगे ये बिलकुल सही है कोई गलत नहीं निकाल सकता कितना द्रव्यमान होता है 1.66 into 10 to the power minus 27 kg होता ये पता होना ची कार्बन परमानों का एक बटा बारवा भाग जो होता है वही क्या होता है amu होता है फिर अगला है radio activity की परिभाशा radio activity की परिभाशा आपकी बुक में दो paragraph दे रखे हैं वापस से बता रहा हूं ये syllabus का पार्ट है सिर्फ radio activity इसके आगे पीछे कुछ नहीं तो आप सिर्फ और सिर्फ परिभाशा को अच्छे से पढ़ करके चले जाएं कहना कुछ भारी नाविक होते हैं वो automatically खुदी शहीत होते रहते हैं ताकि वो इस्थायत्व को प्राप्त कर सकें चलो फिर है बंधन उर्जा तो ये जो तीन सवाल है कौन- नूर्जा बाइंडिंग एनर्जी इन तीनों को अच्छे से पढ़ करके चले जाएगा आपका एक नंबर का सवाल मुझे लगता है इनी पॉइंट से आने वाला है चलिए अब देखते हैं कि डेट नंबर के लिए हमारे पास में कौन सा निमरिकल है आपके लिए मैं इन न नुक्लियर डेंसिटी इस इंडिपेंडेंट ओन एटॉमिक मास नंबर सिद्ध कीजिए कि ना भी किया घनत्व द्रवमान संख्या पर निर्भर नहीं करता यह एक अच्छा सवाल है हम प्रूव करते हैं कि यह के ओपर डिपेंड नहीं करता आपको शुरुआती वे लेक् पर नुक्लियोन बाइंडिंग एनर्जी और ग्राफ बिट्वीन पर नुक्लियोन बाइंडिंग एनर्जी एंड एटॉमिक मास नंबर आपको यादो आपकी बुक में कुछ इस तरीके का ग्राफ है यह ज़्यादा बना दिया है यहाँ पर कुछ इस तरीकेगा ग्राफ है ठीक है और उसे पता चलता है कि F E की पर नुक्लियोन बाइंडिंग एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है इस तरफ A है इस तरफ E B by A है ठीक है पर न्यूक्लियन बाइंडिंग एनरजी 8.8 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट के असवास में होती है F.E. की बाइंडिंग एनरजी ठीक है तो वो ग्राफ अच्छे से ध्यान में रखो ये डेफिनेशन अच्छे से ध्यान में रखो ये पॉइंट बहुत अच्छा है एक्जाम के अंदर पूछा जा सकता है तो डेड नमबर का है तो ग्राफ अच्छे से ध्यान में रखो और इस ग्राफ की तिरी क्या है वो अच्छे से ध्यान में रखो ठीक है पूरा पढ़ करके जाओ फिर मेरे दस्टी कौन से सबसे important question ये है properties of nuclear force ना भी किये बलो के गुण और कोई तीन गुण minimum याद करके जाओगे पता चले दो में से लट जाओ ना minimum तीन गुण तो याद करके ही जाओगे इसी के साथ में आपकी बुक के अंदर इससे related एक graph भी है कुछ इस तरीके का graph है तो ये please है ना याद करके जाएगा इस graph को अच्छे से study करके जाएगा बच्चों ये graph ऐसे नीचे की तरफ जाता है ना कुछ इस तरीके से यो मैंने direct वैसा बना दिया ये कुछ इस तरीके से जाता है दिमाख में रहेगा चलो उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया कोई इस chapter से क्या क्या देखना है ठीक है have a good day take care